ओम श्री गणेशाई नमाद, आप सभी को संकस्टी चतूर्थी की हार्दिक शुब कामना हैं, सबके उपर भगवान गणेश की कृपा बनी रहे, सबकी संतान दिर खायू हो और जीवन में सफलता को प्राप्त करे, इसी मनों कामना के साथ आज के कारिकरम की शुरुबात करत और चंद्रोदय का समय क्या होगा, जिस समय हमें चंद्रमा के दर्शन करके अपना व्रत पुरुण करना है। चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपनी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, और बेल बटिन को भी प्रेस कर लीजिए, तो इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अप्लोड होंगी, उनकी नोडिफिकेशन आपको सही जमय पर प्राप्त होगी, तो सबसे पहले बात करते हैं, संकष्टी चतूर्थी के शुब महुर्थ के बारे में, चतूर्थी तिथी प्रारंब हो रही है, दस जन्वरी को दो पहर में 12 बज कर 10 होता है, इसलिए 10 जन्वरी को मागमाज की संकष्टी चतूर्थी का तिलकुटा चौथ का व्रत रखा जाएगा, और आज हमारा व्रत है, और आज पूजा का शुब महुर्थ रहेगा, अभीजित महुर्थ का समय रहेगा, दोपहर में 12 बज कर 13 मिनट से, दोपहर 12 बज कर पूजा कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं है, और जैसा कि कई भगतों के प्रशनाएं हैं कि पूजा हमें किस समय करनी है, कथा हमें कब सुननी है, तो देखिए, पूजा एक तो आप सुबह करेंगे, सुबह उटकर शनानित्यादी करने के बाद, आप सबसे पहले पूजा करत से, दौपहर 12 बज़कर 15 मिनट तक, आप इस समय में पूजा कर सकते हैं, या फिर जिस प्रकार से आपके ह suchen होता है, जो आपके घर की परिवार की परपरा है, उसके अनुसार आप दौपहर में पूजा कर सकते हैं विशेश पूजा भगवान गड़ेश की शाम के समय होती है जो शाम की पूजा होती है संकष्टी चतूर्थी की उस समय कथा सुनी जाती है और उस समय विशेश रूप से भगवान को तिल का भोग लगाया जाता है तिल और गुड के लड़ू का भोग आप लगा सकते हैं दिया तलं की मिठाईया होती धे अर्पित किया जाता है और पुरी तरह से आपकी इच्छा चंत और आपके सामर्ति पढ़ने पर करता है और अब बात करें तिलकुटा चौथ के पूज विधी के बारे में तो देखे सुबह की तो ए शाम की पूजा के लिए आप जिस dough foundational पूजा करते हैं उसे वीजह करते हैं किशा की स्थापना करना अत्यम्त आवश्यक होता है क्योंगि कोई भी विशेश पूजा क्या होती है किसी भी देवी ग्यूता की स्थापना जेश करना जरूरर करना है तो शाम की पूजा के लिए आप जिस भी स्थान पर पूजा करना चाहते हैं उस स्थान को पहले शुद्ध कर लीजिए फिर एक चौकी बिछाएंगे लकडी की चौकी और उसके उपर लाल या पीले रंग का वस्तर बिछा लीजिए शुद्ध और कोरा वस्तर होना चाहिए जो कि पूजा के लिए ही प्रयोग किया जाता है इस प्रकार का वस्तर होना चाहिए और उसके बाद उसी पर आपको भगवान गणेश की मूर्ती या प्रतिमा जो भी आपके पास उपलब्ध है स्थापित करना है आप चाहे तो पूरे शिव परिवार की फोटो या मूर्त अगर आपके पास तो आप उस विग्रह को स्थापित करके पहले उनका अभिशेक करेंगे चाहे तो पंचामबीत से या कच्चे दूद से या जल से जो भी आपके पास उपलब्ध है उसी से भगवान गणेश का अभिशेक कीजिए उसके बाद उन्हें पीले वस्त्रधार विवाह में आरही बाधाएं दूर होती है और संतान ट्राप्ती की कामना पुर्ण होती है तो गुड़हल के पुस्प अगर आपको मिल जाते हैं तो आज भगवान गणेश को जरूर अरपित कीजिए और आज भगवान गणेश को यग्योपवीत जरूर अरपित करना चाह ओम गंगण पताई नमा ओम गंगण पताई नमा इस मंत्रका चप करते हुए भगवान गणेश की पूजा कीजिए आज भगवान गणेश को 21 दूरवा अरपित करने से समस्त प्रकार की मनो कामनाय पूर्ण होती है और इसके साथ ही पान के पत्ते पर लॉंग, इलाइची और सुपारी रखकर और पंचमेवा रखकर भगवान गणेश को अरभित किया जाता है और भगवान गणेश की पूजा करते समय संकटा माता की भी विशेश रूप से पूजा की जाती है क्योंकि सकट चौथ है और सकट चौथ के दिन संकटा माता के साथ भगवान गणेश अर्गे देने के लिए एक पात्र में आपको थोड़ा सा दूद लेना है और हां दूद कच्छा होना चाहिए उबला हुआ दूद नहीं होना चाहिए गाय का दूद अगर आपको मिल जाता है सरवोत्तम है लेकिन अगर आपको गाय का दूद नहीं मिलता है तो जो भी दूद आपके पास उपलब्ध हो बस थोड़ा सा गंगा जल मिलाकर आप उसका प्रियोग कर सकते हैं तो एक पात्र में आपको थोड़ा सा गंगा जल लेना है फिर आपको दूद रालना है उसके बाद जल से उस पात्र को भर लीजिए, थोड़ा सा शक्कर, थोड़ा पुस्प और अक्षत डाल कर भगवान चंद्रदेव को देखते हुए उन्हें अर्गे दीजिए अर्गे देने के बाद धूप और दीप से चंद्रमा की पूजा कीजिए और तीन बार चंद्रमा की परिक्रमा करनी चाहिए, जैसे हम सुर्यदेव की परिक्रमा करते हैं, एक जगे पर खड़े होकर उसी प्रकार से, जिस स्थान पर खड़े होकर आपने चंद्रमा को अर्गे दिया है, उसी स्थान पर आप clockwise तीन बार गूँँ जाएंगे, तो अर्गे दे सकते हैं, चंद्रदेव का स्मरन करते हुए, उनका मंत्र जब करते हुए, चंद्रमा को अर्गे देने का मंत्र होता है, ओम चंद्रमसे नमा या ओम सोम सो माय नमा, इस मंत्र के द्वारा आप चंद्रमा को अर्गे दे सकते हैं, चंद्रमा के मंत्र का आप कितन भी संख्या में जब कर सकते हैं चाहे तो 108 बार या 11 बार 21 ये पूरी तरह से आपके समय पर ने भर करता है और इस प्रकार से विधिवत पूजा अराधना करने के बाद आप भगवान गणिश जी से शमा प्रातना कर लीजिए चंद्रदेवता से शमा प्रातना कर लीजिए क् कई तरह की हमसे जाने अंजाने गलतियां हो जाती है तो उन सभी प्रकार की गलतियों के लिए शमा प्रातना अत्यन तावश्यक है और इसके बाद भगवान गणिश चे प्रातना कीजिए कि आपकी संतान पर सदयव उनकी क्रिपा बनी रहे घर में सुक, सम्रिद्धी और स सभी सदस्यों को देना चाहिए बच्चों को भी पूजा में सामिल कीजिए उनसे कहिए भगवान गणिश की पूजा करें वो भी और आरती जरूर परिवार के सदस्यों के साथ मिलकर आप कीजिए और हां बच्चों के माथे पर तिलक जरूर लगाईए जो भी आप भगव और तिल खा कर ही सबसे पहले जल पिया जाता है। उसके बाद जो भी शुद्ध और सात्विक भोजन आपने बनाया हैं, आप उसे ग्रहन कर सकते हैं। कई स्थानों पर ये व्रत अगले दिन भी खोला जाता है, तो जिस भी प्रकार से आपके यहां ये व्रत किया जाता है, आप उस प्रकार से ये व्रत कर सकते हैं। और अब सुनते हैं सकट चोथ ब्रत की कथा। एक बार माग के महीने में दिवरानी ने तिल चोथ का व्रत किया। पांच आने का तिल और गुड़ लाकर तिलकुट्टा बनाया। पूजा करके तिल चोथ की कथा सुनी और तिलकुट्टा छीके में रख दिया। और सोचा कि चांद उगने पर पहले तिलकुट्टा खाएगी और उसके बाद ही कुछ और खाएगी। कथा सुनने के बाद वह जिठानी के हां चली गई। यह सुनकर देवरानी अपने घर लोटाई। यहां देवरानी के घर पर पती और बच्चे सब आस लगाए बैठे थे कि आस तो त्योहार है इसलिए कुछ पकवान आदी भी खाने को मिलेगा। परन्तु जब बच्चों को पता चला कि आस तो रोटी भी नहीं मिलेगी तो बच्चे रोने लगे। उसके पती को भी बहुत गुस्सा आया और कहने लगा कि सारा दिन काम करके भी दो रोटी नहीं ला सकती तो काम क्यूं करती हो। पती ने गुस्से में आकर पत्नी को कपड़े धोने के धोवने से मारा। धोवना हाथ से चूट गया तो पाटे से मारा वह बेचारी गडेश जी को याद करती हुई रोते रोते पानी पीकर सो गई उस दिन गडेश जी देवरानी के सपने में आए और कहने लगे कि धोवने मारी पाटे मारी सो रही है या जाग रही है देवरानी बोली कुछ सो रही हूं कुछ जाग रही हूं गड़ेश जी बोले भूख लगी है कुछ खाने को दे देवरानी बोली क्या दूँ मेरे घर में तो अन्यका एक दाना भी नहीं है जिठानी बचा खुचा खाना दे दी थी वो भी आज नहीं मिला पूजा का बचा हुआ तिलकुट्टा छीके में पड़ा है वही खालो तिलकुट्टा खाने के बाद गड़ीश जी बोले धोवने मारी पाटे मारी निम्टाई लगी है कहां निम्टे देवरानी बोली पूरा घर पड़ा है जहां इच्छा हो वही निमटलो फिर गड़ीश जी बच्चे की तरह बोले अब कहां पोच्छू नीद में मग्ण देवरानी को बहुत गुस्षा आया कि कब से तंग किये जा रहे हैं सो नीद में ही गुस्षे में बोली मेरे सर पर पहुंच लो और कहां पोचोगे सुबह जब देवरानी उठी तो यह देखकर हैरान रह देखने के बाद जिठानी ने बच्चो को देवरानी को बुलाने के लिए भीजा जिठानी ने सोचा कि कल खाना नहीं दिया इसलिए शायद देवरानी बुरा मान गई है बच्चे बुलाने गये और बोले चाची चलो माने बुलाया है सारा काम पड़ा है देवरानी ने ज सब कैसे हुआ दिर्वानी ने उसके साथ जो कुछ भी हुआ था वो सब कह डाला घर लोटकर जिठानी ने अपने पती से कहा कि आप मुझे धोवने और पाटे से मारो उसका पती बोला कि भली मानस मैंने कभी तुम पर हाथ भी नहीं उठाया है मैं तुम्हें धोवने और पा जिठानी ने कहा हे गड़ेश जी महराज मेरी देवरानी के यहां तो आपने सूखा तिल को टकाया था मैंने तो जरते घी का चूर्मा बनाकर आपके लिए छीके में रखा है फल और मेवे भी रखे हैं आप जो भी चाहें खा लीजिए बाल सुरूप गड़ेश जी बोले अब निप्टे कहा जिठानी बोली उसके यहां तो टूटी फूटी जोपडी थी मेरे यहां तो कंचन के महल है जहां चाही निप्टो फिर गड़ेश जी ने पूछा अब पोचू कहा जिठानी बोली मेरे ललाट पर बड़ी सी बिंदी लगा कर पोचलो धन की भूखी जि यह सब देखकर जिठानी बहुत परिशान हुई और उसने कहा हे गणेश जी महराज यह आपने क्या किया है मुझसे रूठे और देवरानी पर टूटे जिठानी ने घर की और खुद की सफाई करने की बहुत कोसिस करी लेकिन गंदगी और भी ज्यादा फैलती चली गई ज भगवान गणेश जी ने कहा देवरानी से जलन के कारण तुने जो किया था यह उसी का फल है अब तु अपने धन में से आधा धन उसे देदेगी तभी यह सब साफ होगा गणेश जी के कहने से उसने देवरानी को आधा धन तो बाढ़ दिया किन्तु मोहरों की एक हांडी चूले के नीचे गाड रखी थी उसने सोचा किसी को नहीं पता चलेगा और उसने उस धन को नहीं बाटा उसने कहा हे श्री गणेश जी आप तो अपना यह विखराव समेटो भगवान गणेश जी बोले पहले चूले के नीचे गाडी हुई मोहरों की हांडी सहित ताक में रखी हुई दो सुई के भी दो हिस्से कर तभी यह सब साफ होगा तब भगवान गणेश के कहने पर जिठानी ने चूले के नीचे से मोहरों वाली हांडी निकाली और उसमें से भी दो हिस्से किये और सुई के भी दो हिस्से किये इस प्रकाट से गजानन ने बाल वाले और हुंकारा भरने वाले सब पर अपनी क्रिपा करना लेकिन जिठानी को जैसी सजादी वैसी किसी को मत देना प्रेम से बोलिए गणेश जी महराज की जै सकट चौत माता की जै